इस क्वेश्चन में सी, अब इस क्वेश्चन में मैंने आपसे क्या कहा था कि that you have to find the area of the shaded portion ना। तो शेडेड पोर्शन का एरिया निकालते वक्त आप क्या करेंगे, टोटल एरिया में से टोटल एरिया, पहले मैं टोटल एरिया निकालता हूँ। Total area, to find total area is very easy. Total area निकालने के लिए आपको पता है कि this is a semicircle, ये एक बड़ा सा semicircle है, ठीक है, एक बड़ा सा semicircle है जिसका रेडियस इज 54, जिसका रेडियस इज 54 सेंटीमीटर, ठीक है, this is the radius. So its area, so the total area will going to be how much? So the total area will going to be pi r square का half, because it is a semicircle, half into pi into r square का मतलब है 54 का whole square. I will not solve this, मैं इसको अभी सॉल्व नहीं करने वाला, ठीक है, इतना समझ में आया। This is nothing but the total area. अब मुझे एरिया निकालना है, ये जो रोटियां जैसे दिख रही है ना छोटी छोटी, ठीक है, एक आधी रोटी ये, आधी रोटी ये, फिर एक ये पूरी रोटी। अच्छा, अगर आप ये दो आधी आधी रोटियों को मिलाएंगे so it will make one complete roti, one complete circle. Okay, so ये जो 1 है और ये 2 है, area of figure 1 and 2, 1 and 2 plus will make one complete circle, ठीक है। अब जिनको हमें हटाना है उनके एरिया हम लोग निकालते हैं। अब हम क्या करेंगे, पहले रोटी नंबर 1 और रोटी नंबर 2 को कंबाइन करके फिर उसको हटाएंगे, ठीक है। पहले उसका एरिया निकाल लेते हैं, फिर रोटी नंबर 3 का एरिया बाद में निकालेंगे, ठीक है। अच्छा, रोटी नंबर 1 और रोटी नंबर 2 का एरिया निकालना इज इट्स वेरी ईजी। अगर आप रोटी नंबर 1 एंड रोटी नंबर 2 को देखोगे, दोनों सेम रोटी हैं और दोनों मिलकर एक सर्कल बनाएंगी, एक कंप्लीट रोटी बनाएंगी। मैं एक छोटी रोटी यहाँ पर बना रहा हूँ इस तरीके से, ठीक है, और नीचे वाली रोटी ऐसे आ जाएगी, so it will make a complete circle, ठीक है। और इसका जो diameter है that is 54, 54 is the diameter, so the radius will be 27, radius will be 27 centimetre. Okay, so its area, ठीक है, तो मैं यहाँ से निकाल लेता हूँ, ये तो हमारा टोटल एरिया आ गया, यहाँ से मैं निकाल लेता हूँ एरिया ऑफ 1 प्लस 2, ठीक है, इस तरीके से लिख रहा हूँ। That is nothing but complete circle, its area is pi r square, so pi r is 27, pi into 27 का whole square. Okay, I will not solve this, I will not do 27 into 27. अब जो तीसरी रोटी हमारे पास, okay, now this third roti, this तीसरी रोटी, अब इस तीसरी रोटी का रेडियस निकालना है, it's a big, uh, task for us, ठीक है। तो इसका रेडियस निकालने के लिए अब हम क्या करेंगे, सी, अब इसका रेडियस तो आपको निकालना पड़ेगा, नहीं तो कैसे आप उस थर्ड रोटी का एरिया निकालोगे, ठीक है। अब मैं आपको सिखाता हूं that how you will calculate its radius, बस उतना ही करना है, rest the calculations are going to be very easy, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, मैं पहले जो मैंने रोटी वन टू थ्री लिखा है इसको मैं इरेज कर लेता हूँ, ठीक है, आप ध्यान से फोकस करना, और एक ब्लू पेन ले लेता हूँ और इस ब्लू पेन से थोड़ा सा कंस्ट्रक्शन करूँगा इस डायग्राम में, ठीक है। अच्छा, सपोज आप करोगे this point is A and this point is B suppose, ठीक है। अब आप क्या करो, इस ए बी diameter में, जो बड़े वाले semicircle का diameter है ए बी, इसमें एक परपेंडिकुलर बाइसेक्टर खींचो। देखो मैं इस डायग्राम में भी दिखा रहा हूँ, इस तरीके से एक, एक परपेंडिकुलर बाइसेक्टर खींचो। तो मैं अगर परपेंडिकुलर बाइसेक्टर खींचूँगा इस तरीके से, ऐसे, ठीक है, ओके। तो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर का मतलब क्या है, वो ए बी को दो, दो बराबर हिस्सों में बांटेगा और वो दो, दो बराबर हिस्सों में बांट भी रहा है, ठीक है। 54, 54 ऑलरेडी हमें पता है, ठीक है। अब उसके अलावा, उसके अलावा हम लोग क्या करने वाले हैं, हम लोग जो सेंटर पॉइंट है तीन, ठीक है, जो तीनों सर्कल्स के सेंटर पॉइंट है उनको हम लोग जोड़ने वाले हैं। तो ये सेंटर पॉइंट, एक सेंटर पॉइंट ये हो गया, और ये, ये तीन सेंटर पॉइंट्स हैं, इन तीनों को हम लोग जोड़ लेते हैं, ठीक है। ये ज्वाइन किया और ये ज्वाइन किया इस तरीके से, okay. Any problem in this now? इतने में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, ठीक है। What we have done, this much is clear? Hmm, okay. तो अब, अब आप अगर ध्यान देंगे, ठीक है, if you will now focus, okay, तो यहाँ पर we have got an isosceles, okay, an isosceles triangle. इस तरीके से मैं नीचे बेस भी बनाता हूँ, this is the base suppose, ठीक है। सो बेस तो निकालना इट्स वेरी इजी, क्योंकि यहाँ से लेकर यहाँ तक will be 27, 27 plus 27 will going to give you 54, so this is nothing but 54 centimetre only, ठीक है। आपको ये भी पता है कि यहाँ से लेकर यहाँ तक तो ये 27 ही है, 27 सेंटीमीटर, ठीक है, और यहाँ से लेकर यहाँ तक अगेन इट्स 27 सेंटीमीटर, ओके, ठीक है, 27 सेंटीमीटर। अब आप ये जो, ये जो तीसरी रोटी थी ना, तीसरी रोटी, इसका रेडियस आप ले लीजिए, इसका रेडियस आप सपोज आर ले लीजिए, स्मॉल आर, ठीक है। तो, तो एक, एक ट्राइंगल बन रहा है ना, एक ट्राइंगल बन रहा है, और उस ट्राइंगल में दो साइड सेम है, दो साइड्स कौन कौन सी हैं वो सेवन प्लस आर, ये जो, ये जो साइड है पूरी, this is nothing but 27 plus R, और ये जो साइड है ये भी क्या है 27 plus R, so it is an isosceles triangle. और बीच में जो हमने परपेंडिकुलर, ये सारी जो हम कहानी कर रहे हैं, it is only to find what, it is only to find the height, basically height भी, लेकिन वो जो, जो थर्ड रोटी है उसका हमें क्या चाहिए, we, we have to find its radius. अब देखो रेडियस कैसे निकालेंगे, बहुत ईजी है। अब आपको जो वो मैंने एक परपेंडिकुलर बाइसेक्टर खींचा है, ठीक है, ध्यान से देखना, सपोज ये जो ऊपर वाला पॉइंट है, सपोज ये पॉइंट टी है, ओके, और, अ, सपोज ये वाला पॉइंट जो तीसरी रोटी थी उसका सेंटर का पॉइंट ओ है, और सपोज, अ, जो, जो बाइसेक्टर है जो ए बी लाइन को बाइसेक्ट कर रहा है, सपोज वो पॉइंट पी है, ठीक है। अब आप पी ओ कैसे निकालोगे, जब आप पी टी में से, when you will subtract P T, ठीक है, जब आप पूरा पीटी, अच्छा पूरा PT will be how much, 54, पूरा पीटी विल बी 54। मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप पीटी में से if you will subtract OT, that is nothing but R, so you, you will going to get PO. ठीक है, इस तरीके से आप इसको देख लो। सपोज ये पॉइंट बीच में ओ है और ये पॉइंट टी है, ठीक है, ओके, तो मैं आपको ये डायग्राम में दिखा रहा हूँ। सपोज ये पॉइंट है, ये पॉइंट ओ है और ये पॉइंट टी है। अगर आपको पीओ निकालना है, हाउ यू विल कैलकुलेट, पहले आपको पीटी मालूम होना चाहिए। अगर आप टोटल में से, okay let me take some other colour, ठीक है, अगर आप टोटल में से, अगर आप सपोज अगर ये पीटी है, इस पीटी में से अगर आप ओटी माइनस कर दें, ओटी माइनस कर दें, पीटी में से ओटी माइनस कर दें, यू विल गेट पीओ, आपको वो हाइट मिल जाएगी ट्राइंगल की। ठीक है, तो मैं वही करने वाला हूँ। अच्छा, PT will be how much, अगर आप if you will focus, PT is nothing but, PT is nothing but, अच्छा अब इसमें क्या है, नाउ व्हाट इज दिस। अब अगर आप सी, अगर आप इस डायग्राम में देखोगे, what will be PT, PT is nothing but the, the radius bigger semicircle, that is nothing but 54। 54 में से अगर आप ओटी माइनस कर दोगे, OT is nothing but R you have taken ना, ये तो आर है, रेडियस, स्मॉल रेडियस, तो आपका इजिली क्या आ जाएगा, पीओ आ जाएगा। ठीक है, तो पीओ को मैं इस तरीके से लिखता हूँ यहाँ पर, so PO will be is equal to PT minus OT. ठीक है, तो पीटी कितना हो जाएगा, पीटी आपको ऑलरेडी पता है इट्स 54 माइनस ओटी, ओटी इज आर, तो जो हाइट आ गई, ठीक है, height, that height of a triangle, isosceles triangle, वो आ गई 54 माइनस आर। मैं आपको यहाँ पर हाईलाइट करके दिखा लेता हूँ और फिर हम लोग एक राइट एंगल ले लेंगे, okay, and then we will apply the formula of, ठीक है, ये क्वेश्चन मुझे थोड़ा समझाना है आपको बस, ओके, अगर आप समझ जाओ तो it will going to be very easy for you. ये जो मैंने, ओके, ये जो मैं हाईलाइट कर रहा हूँ आप लोगों के लिए, ठीक है, this triangle I am going to take now for you, ठीक है, दिस येलो पार्ट, ये राइट एंगल ट्राइंगल मैं आपको, आपके लिए लूंगा, जिसमें ये जो पीओ है वो fifty minus, uh, fifty four minus R आ चुका है, ठीक है, ओके। तो अब हम लोग क्या करते हैं, ये मैं क्यों कर रहा हूँ सारी चीज़ें, why I am doing all these things to calculate, ठीक है। अब मैं एक ये राइट एंगल ट्राइंगल आप लोगों के सामने बनाने जा रहा हूँ। ये राइट एंगल ट्राइंगल उसी आइसोसेलेस ट्राइंगल से बना है, तो ये जो साइड है ये आपको पता है दिस इज 27 प्लस आर, ठीक है। मैं इसके, इसका नाम भी लिख लेता हूँ, ठीक है। तो ये जो पॉइंट है ऊपर ये तो है ओ, ये पॉइंट है पी, ठीक है। ये पॉइंट को आप कुछ और नाम दे दीजिए, क्यू दे दीजिए सपोज, ठीक है। तो पी क्यू कितना होगा वो तो हमें ऑलरेडी पता है, इट इज नथिंग बट, The half of 24 it will going to be 27, 27, ठीक है, ओके। और पीओ अभी हमने निकाला, it is nothing but 54 minus R. यहाँ से you will get R. Ronit Tiwari saying sir it's 18 centimetre, very good. If you will apply now Pythagoras theorem, अगर अब मैं पाइथागोरस थ्योरम लगाऊँ तो बहुत अच्छा सवाल है, इसको आप बस जो मैं करा रहा हूँ उसको फॉलो करो, अच्छे से फोकस करके देखो, हर एक बच्चे को समझ में आ सकता है, ठीक है। If I apply Pythagoras theorem so it will going to be 27 plus R का whole square is equal to perpendicular square 54 minus R का whole square plus base square plus 27 square. बच्चा सोच रहा होगा कैलकुलेशन बहुत टफ है, अरे बहुत ईजी है यार, ए प्लस बी का होल स्क्वायर लगा लो, लगाओ जरा ए प्लस बी का whole square, it will going to be, solve नहीं करना, 27 स्क्वायर फाइंड मत करना, जरूरी नहीं है, ओके, अभी आपको कुछ फाइंड करने की जरूरत नहीं है। तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर होता है A square plus B square plus two A B, two A B करूंगा तो two into twenty seven into this will going to be fifty four R is equal to, अब fifty four minus A minus B का whole square, A square plus B square minus two, two A B, तो फिफ्टी फोर टू ज़ा hundred and eight, hundred and eight R plus twenty seven square. बस अब आप यहाँ देखोगे बहुत सारी चीज़ें तो वैसे ही कैंसिल हो रही हैं, तो उनको मैं कैंसिल कर लेता हूँ। This 27 square, this 27 square cancel, ठीक है, this R square, this R square is cancel. तो यहाँ पर लेफ्ट साइड में क्या है, 54 आर प्लस राइट साइड से 108 आर इस तरीके से आएगा, is equal to, is equal to 54 का whole square is equal to 54 का होल स्क्वायर। बस, और यहाँ से क्या आ गया लेफ्ट साइड में, 54 plus 108 will going to give you how much, 162 R is equal to 54 into 54, और R will be going to be 54 into 54 upon 162। Very easy, okay. R यहाँ से आ जाएगा, R will be how much, इसको कैंसिल करो आप, 2 से कैंसिल करोगे तो टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू वन ज़ा टू, टू से करोगे तो ट्वेंटी सेवन, नाइन से कर लो नाइन नाइन ज़ा एट्टी वन, नाइन थ्री ज़ा, ठीक है, और 9 से इसको करोगे तो नाइन सिक्स ज़ा फिफ्टी फोर, सिक्स थ्री ज़ा एटीन। आर की वैल्यू कितनी आ चुकी है, 18। बस सिंपल, आर की वैल्यू आ चुकी है 18 सेंटीमीटर। बस यही थी हमारी लड़ाई। अब आर की वैल्यू आ चुकी है तो उसका, ठीक है, तो इस जो फिगर 3 था, जो तो area of 3 will be nothing but pi r square, so pi into 18 square, ठीक है। अब आपको जो एरिया ऑफ शेडेड पोर्शन निकालना है तो आपको पूरे सेमी टोटल एरिया में से एरिया ऑफ 1 2 और एरिया ऑफ 3 को माइनस करना है, ठीक है। तो आपको जो एरिया ऑफ शेडेड पोर्शन निकालना है, area of shaded portion will going to be nothing but total area Total area minus area of one plus two, ठीक है, माइनस एरिया ऑफ थ्री। ओके, तो ये तो हम सारा हम निकाल चुके हैं। टोटल एरिया कितना है हमारा, ये one by two pi fifty four का whole square. Area of one in two कितना है, पाई इंटू ट्वेंटी सेवन का होल स्क्वायर, ठीक है। और अभी हमने एरिया ऑफ थ्री भी निकाल दिया, तो ये इस तरीके से हो जाएगा। मैं वैल्यूज़ रख रहा हूँ यहाँ पर सारी, ठीक है। तो मैं यहाँ पर वैल्यूज़ रखता हूँ। टोटल एरिया कितना हो गया, one by two pi fifty four का होल स्क्वायर, ठीक है, minus area of one in two हो गया पाई ट्वेंटी सेवन का whole square, minus area of three हो गया पाई एटीन का whole square. It's not tough now, calculation is not tough, common लो बहुत इजीली सॉल्व हो गए, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, आई टेक पाई कॉमन यार, पाई सभी से मैं कॉमन ले लेता हूँ, ठीक है। तो पाई कॉमन लेते ही क्या हो जाएगा मेरा, यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। तो फिफ्टी फोर, ओके, फिफ्टी फोर का whole square, so fifty four into fifty four upon two minus twenty seven into twenty seven minus, uh, eighteen into eighteen, okay. अच्छा, अब इसको ब्रेक करने की कोशिश करो, मैक्सिमम आप इसको ब्रेक करने की कोशिश करो, ठीक है। तो यहाँ पर तो टू, uh, ट्वेंटी सेवन टाइम्स कैंसिल हो गया, ठीक है। Now what you have to do, you have to take common, okay. अब आपको चीज़ें क्या करनी है कॉमन, क्योंकि I, I don't want to do such big calculation, ठीक है। मैं क्या करूँगा, आई विल जस्ट टेक कॉमन, ठीक है। तो मैं क्या कर सकता हूँ, मैं इन सारे टर्म्स को ब्रेक कर सकता हूँ, ठीक है, क्योंकि ये सारे नाइन के मल्टीपल्स हैं, ठीक है। तो इसको मैं इस तरीके से लिख सकता हूँ, इज इक्वल टू पाई ब्रैकेट में ट्वेंटी सेवन को मैं लिख सकता हूँ, अ, अ, थ्री इंटू नाइन, नाइन थ्री से ट्वेंटी सेवन इंटू फिफ्टी फोर को मैं क्या लिख सकता हूँ, six into nine, six into nine, okay, minus twenty seven, twenty seven को क्या मैं, मैं क्या लिख सकता हूँ, मैं लिख सकता हूँ, अ, six, sorry nine into three, three into nine into three into nine minus eighteen into eighteen को क्या लिख सकता हूँ मैं, two into nine into two into nine. बस सभी सारे टर्म्स देखोगे तो आप nine into nine, eighty one is common, take eighty one outside, pi into eighty one outside आ गया, नाइन इंटू नाइन कॉमन होगा तो यहाँ पर बचेगा एटीन माइनस, यहाँ पर बचेगा नाइन माइनस, यहाँ पर बचेगा फोर, ठीक है। सो एट्टी वन पाई इंटू, ये ब्रैकेट को जब आप सॉल्व करोगे, eighteen minus nine is nine, nine minus four is five, five, ठीक है। तो एट्टी वन फाइव ज़ा फोर हंड्रेड एंड फाइव pi will be the answer, centimetre square, okay. तो calculation is not so tough if you will think. Okay, four hundred and five pi centimetre square is the right answer.